मंत्रियों के सपत के बाद यह सवाल उठ रहा था कि कौन विभाग में कौन मंत्री बनेंगे दरसल बीजेपी ने 12 पिदायकों को मंत्रीपत की सपत दिलाई है और अब मंत्री मंदल में विभागों के बटवारे की चर्चा हो रही है जेडियों में तो नितीश कुमार को बाटना है विभाग टेकनिकली तोर पर तो नितीश कुमार को ही विभाग बाटने है सभी लोगों को जितने मंत्री बने हैं लेकिन विभाग नितीश कुमार ने पहले ही बाट दिया है जेडियों और बीजेपी कोटे को नितीज ने अपने विधायकों को पहले ही बार जब नितीज NDA के साथ सरकार बना रहे थे तब ही उन्होंने विभाग का पटवारा कर दिया आधा विभाग जेडिव के पास है और आधा बीजेपी के पास है बहले ही बीजेपी में समरार चोधरी, बीजे सिना, प्रेम कुमार जैसे मंत्रियों के पास एक मंत्रियों के पास 88-89 विभाग हैं जैसे जेडिव में बीजे चोधरी, विजंदर यादो और सरवन कुमार के पास जैसे कई-कई विभाग हैं ठिक उसी प्रकार इनके उपर भी बिभाग दिया गया था लेकिन जेडियू के बिभागों का बटवारा एक बर फिर से नितीश कुमार करेंगे जबकि बीजेपी में जो बारा बिधायक मंत्री बने हैं उन बारा मंत्रियों को बिभाग समराथ चोधरी और बीजे सिनाब क्योंकि 889 बिभाग की जिम्वारी इनके पास हैं तो इनका बिभाग छिनेगा और दूसरे में बटेगा और बिभाग बाटने के लिए पोटोफोलियो मंत्री अवास से जारी हो नहीं है केबिनेट के दरब से आएगा लेकिन तय इनको करना है लियाज बीजेपी ने अपन संतोस संतूष्ट जो रुष्ट है उन्हें मनाने की बाद जो ताकतवर है उनको समझाने की बाद ये किया जा रहा है बारा बिधायकों को जो मंत्री बने है बारा मंत्री इन बारा मंत्रियों को बिभाग बाटे जा रहे हैं ये बिभाग समराठ चौधरी और बीजेपी द को फलाने फलाने विभाग दिया जाए और ये विभाग कुछ विभाग प्रेम कुमार से लिए जाएंगे कुछ समराठ चोधरी से लिए जाएंगे कुछ बीजे सिना से लिए जाएंगे और इन लोगों से विभाग लेकर बाटे जाएंगे नितीश कुमार को बताया जाएग कि BJP ने अपने हिस्से में आई मंदल के मंत्रियों की कुरसी को अपने मंत्रियों में बाट दी है और 12 विभागों का बटवारा आज 12 मंत्रियों के भीज कई विभागों का बटवारा होगा और सबसे ज्यादा विभाग समराठ और बीजे सिनाय के पास अभी भी रहेंगे बले ही समराठ और बीजे सिनाय से कुछ मंत्री मंदल में विभागों को दूसरे लोगों को सौंप दिया जाएगा लेकिन उसके बावजूद भी समराठ चौदरी और बीजे सिनाय के पास ज्य यतिन विभाग देन और अभी वो मंत्री हैं तो उनको दो विभाग दिया जा सकता है अगर विभाग ज्यादा हो तो बचता है तो फिलाल कोशिच होगी कि सबको एक-एक परमुख विभाग दिये जाए जो नए नए जो विधान परिशत के सदस्स है या जो पहली बार मंत्र बिधायक बने जिनको मंत्री बना गया वैसे लोगों को एक विभाग और इन सभी विभागों कि निगरानी समराच चोद्री और बीजे सिन्हा करेंगे यह भी देखना दिल्चस्थ होगा फिलाल बीजेपी दफ्तर में विधायकों के बीच मंत्री मंडल के विभाग बाट है की सरकार हम बचाते हैं, पार्टी में जीतकर हम आते हैं और मौका दूसरों को दिया जाता है, बिदान परिसत से छुनके आने वाले लोगों पर बड़ी पर बड़ा सवाल है, फिलाल मंत्री मंडल में कभी भी CM सचवाले के तरफ से या मंत्री मंदल सचवाले के तरफ से लिष्टों का ऐलान हो सत्का विभागों का सूची BJP दफ्तर से अगर जाएगी तो आज ही मिल जाएगा और तीन वजे के पहले उमीद है कि सभी लोगों को विभाग बांट भी दिया जाएगा लेकिन विभाग BJP दफ्तर में BJP सिना और सम्राज चुद्री प्रेम कुमार से लेकर ही दिया जाएगा यह भी बड़ी ख़बर है पनोर्मा कुरूप जो सोचता है वो करता है यह लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुढ़निया वापस जाएगे जॉब छोड़ दिया है मतला यह घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबबाला है अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुढ़निया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहां इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हो अपने पुढ़निया में घर ले लिया है पुढ़निया के e-homes panorama में पुढ़निया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान, जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के संग अड़े अड़े आप क्यों मूमिठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुढ़निया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined